हेलो दोस्तों, आज एक बहुत ही प्यारा सुंदर सा छोटा सा डिज़ाइन बनाएँगे। ये देखिए, ये इस तरह से बन के आएगा। ये फ्रंट साइड है और ये इस डिज़ाइन की बैक साइड है। इस डिज़ाइन को आप ladies sweater, cardigan, jacket, baby project में यूज़ कर सकते हो। आप इसे स्कार्फ मफलर में भी बना सकते हो। बैक साइड से ये इस तरह से बन के आता है, तो बैक साइड भी इसकी अच्छी बनती है। तो आप इसे स्कार्फ मफलर में भी यूज़ कर सकते हो। आप चाहो तो इसे Gents Sweater में भी बना सकते हो। सभी में बना हुआ ये डिज़ाइन बहुत प्यारा लगता है। तो इस डिज़ाइन के लिए आपको सेवन के मल्टीपल में स्टिचेस चाहिए, प्लस एक एक स्टिच दोनों साइड में एक्स्ट्रा रहेगा सिलाई के लिए, और चार स्टिच एक्स्ट्रा रहेंगे हमारे डिज़ाइन कवर करने के लिए। तो यहाँ पे मेरा सेट कंप्लीट हो चुका है। अगेन रो वन से मैं डिज़ाइन को शुरू करूँगी। डिज़ाइन शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब का बटन दबाइए। तो डिज़ाइन शुरू करेंगे। ये हमारी रो वन है। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को चार सीधे। अब ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट साइड को एक एक स्टिच का सीधे स्टिच और उल्टे स्टिच के साथ। जो हमारा बैक लूप वाला स्टिच रहेगा उसे हम उल्टा बनाएँगे और जो हमारा फ्रंट वाला स्टिच रहेगा उसे हम सीधा बनाएँगे। तो बैक लूप से स्टिच को आगे लाइए और एक स्टिच को पीछे कर दीजिए। जो बैक लूप से स्टिच आया है उसे उल्टा बनाइए और जो फ्रंट से हमने स्टिच को बैक में करा था उसे हम सीधा बनाएँगे। एक उल्टा, और ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। अगेन चार सीधे, एक, दो, तीन, चार। ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट साइड को, बैक लूप से सेकंड स्टिच को आगे लाएं, फर्स्ट वाले स्टिच को पीछे करें। वापस लेंगे सिलाई में एक उल्टा, एक सीधा और एक उल्टा। इसी तरह से आगे रिपीट करते जाएंगे। चार सीधे, बैक लूप से सेकंड स्टिच को आगे लाएंगे, फर्स्ट वाले को पीछे करेंगे, वापस सिलाई में लेके एक उल्टा, एक सीधा और एक उल्टा। अगेन इसी तरह रिपीट करते जाइएगा। लास्ट में जो हमने चार स्टिच एक्स्ट्रा रखे थे उन्हें हम सीधा बनाएंगे और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लेंगे। रॉन्ग साइड सिंपल है और हर बार सेम रहने वाली है, तो जैसा स्टिच आएगा उसे वैसा ही बनाते जाइएगा। तो सीधे वाले स्टिच को सीधा बना लीजिए, उल्टे वाले स्टिच को उल्टा बनाते हुए रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लें।
रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, टर्न कीजिए, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, एक उल्टा। अगेन फिर से लेफ्ट साइड को ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से एक स्टिच को आगे लाएं और सीधे वाले स्टिच को पीछे कर दें। अब जो स्टिच हमारा आगे आया है उसे हम उल्टा बनाएंगे और ये हमारा सीधे वाला स्टिच सीधा ही बनेगा। अगेन रिपीट करेंगे चार सीधे से, एक, दो, तीन, चार, एक उल्टा। बैक लूप से सेकंड स्टिच को आगे लाएं, फर्स्ट वाले स्टिच को पीछे करें, अगेन एक उल्टा और सीधे वाला स्टिच सीधा बना दें। और इसी तरह आगे रिपीट करते जाएंगे, चार सीधे, एक उल्टा और लेफ्ट साइड का ट्विस्ट। तो जो स्टिच बैक में रहेगा उसे हम हमेशा उल्टा ही बनाएंगे और जो हमारा सीधे वाला स्टिच है उसे हम सीधा बनाएंगे। तो इसी तरह बनाते हुए राइट साइड को कंप्लीट करें। एक्स्ट्रा वाले स्टिच सेम ही रहेंगे, तो चार सीधे और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए राइट साइड को कंप्लीट कर लें। तो यहाँ हमारी राइट साइड कंप्लीट हो गई है। टर्न कीजिए, रॉन्ग साइड सेम रहेगी, जैसा स्टिच होगा वैसा ही बनाइएगा। रॉन्ग साइड कंप्लीट कर ली है, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को चार सीधे, एक उल्टा। अब राइट साइड को ट्विस्ट करेंगे, एक सीधे और एक उल्टे का। तो फ्रंट से सीधे वाले स्टिच को आगे लाएं, उल्टे वाले स्टिच को पीछे कर दें। अब जैसा स्टिच है वैसा ही बनाएंगे, तो सीधा स्टिच हमारा सीधा बन जाएगा और उल्टे वाले स्टिच को हम उल्टा बना लेंगे। रिपीट करेंगे चार सीधे से, एक, दो, तीन, चार, एक उल्टा। ट्विस्ट करेंगे राइट साइड को, सीधे वाले स्टिच को पहले बना लें और उल्टे वाले स्टिच को बाद में बनाइएगा। अगेन फिर से चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, एक उल्टा। राइट साइड का ट्विस्ट करेंगे, सीधे वाले स्टिच को पहले बना लेंगे, ये हमारा सेकंड स्टिच है, और फिर उल्टे वाले स्टिच को बना लेंगे। अगेन फिर से चार सीधे से रिपीट शुरू करिएगा और आगे बनाते हुए राइट साइड को कंप्लीट कीजिएगा। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच रहेगा वैसा ही बनाते हुए रॉन्ग साइड को कंप्लीट कर लें। तो रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, राइट साइड बनाएंगे, स्लिप करेंगे पहले स्टिच को चार सीधे, अगेन से ट्विस्ट करेंगे राइट साइड का, सीधे स्टिच को आगे लाएं, उल्टे वाले स्टिच को पीछे कर दें।
अब जैसा स्टिच है वैसा ही बनेगा, तो सीधे स्टिच को सीधा बना दीजिए। अब यहाँ पे आपके पास दो उल्टे स्टिच हैं तो दोनों को उल्टा बनाइए, एक दो। अगेन रिपीट करेंगे चार सीधे से, एक दो तीन चार। ट्विस्ट करेंगे राइट साइड का, फ्रंट से सीधे वाले स्टिच को पहले बना लें और फिर उल्टे वाले स्टिच को बनाएं और एक उल्टा। अगेन चार सीधे, एक दो तीन चार। फिर से ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट से सीधे वाले स्टिच को पहले बनाएंगे और फिर एक उल्टा, और यहाँ पे उल्टे वाला स्टिच आ जाएगा, इसे भी आप उल्टा बना दीजिए। अगेन चार सीधे से रिपीट शुरू करिएगा और इसी तरह बनाते हुए राइट साइड को कंप्लीट करें। रॉन्ग साइड सेम रहने वाली है, जैसा स्टिच होगा वैसा ही बनाइएगा। तो रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है और हमारा डिज़ाइन भी जो है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। इसी तरह से अगेन रो वन से बनाते जाइएगा, डिज़ाइन आगे बनता जाएगा और ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत प्यारा डिज़ाइन है, बहुत जल्दी बनता है। तो जैसे हम Gents Sweater बनाते हैं, हम अक्सर जो Gents Sweater है उसके फ्रंट में हम डिज़ाइन बनाते हैं, लेकिन जो बैक साइड होती है उसमें हम डिज़ाइन नहीं बनाते हैं, उसे हम प्लेन बना देते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पे चार स्टिच रखे हैं, आप इसे इंक्रीज़ कर सकते हो स्टिचेस को, चार की जगह पे छः या आठ या दस स्टिच रख सकते हो। और उसके बाद आप इसे इस तरह से जिगजैग में बनाइए, बहुत प्यारा लगता है बना हुआ। तो ट्राई ज़रूर करिएगा और प्लीज़ भूलिएगा नहीं, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब का बटन दबाइएगा जिससे मैं और भी प्यारे प्यारे वीडियो आपके साथ शेयर कर सकूं। तो भूलिएगा नहीं, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.